Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं ग्रीन कीमा। यहाँ मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने तकरीबन दो टेबलस्पून तेल डाल दिया। और हमें तेल अच्छे से गर्म होती है उसमें चॉप किया हुआ अनियन डाल देना है। हमें अनियन को अच्छे से मतलब गोल्डन ब्राउन कर लेना है। आ, हमारा जब तक अनियन कुक होता है तब तक मैंने टोमेटो और कैप्सिकम को चॉप कर लिया था। फिर अनियन के बाद मैंने उसके अंदर टोमेटो डाल दिया। अभी हम टोमेटो डालने के बाद उसे थोड़ा सा मतलब नरम होने के लिए उसके साथ उसके अंदर थोड़ा सा नमक भी डाल दे रहे हैं, क्योंकि जो टमाटर जो हमारे टमाटर है वो थोड़े से गल जाए। और अब हमारे ये टोमेटो थोड़े से गल गए हैं तो इसके अंदर मैं अभी कीमा डालने वाली हूँ। मैंने तकरीबन 300 ग्राम मटन का कीमा लिया है। हमें टमाटर के साथ ये अच्छे से मटन का कीमा मिक्स कर लेना है और उसे थोड़ा सा भून के उसको ढक कर रख देना है। अभी ये हमारा कीमा अच्छे से भून गया है, तब तक मैंने ग्रीन चिली इसमें मैंने हल्दी डाली है, तब तक मैंने हरी मिर्च अदरक, लहसुन और पुदीने का एक पेस्ट बना लिया था और उसे डाल के मैं अच्छे से सौटे कर रही हूँ। आप आपके हिसाब से ग्रीन चिली का पेस्ट बढ़ा सकते हैं। हमारे घर में थोड़ा तीखा पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा सा स्पाइसी रखा है। अभी ये अच्छे से इसे तेल छूटने तक मैंने पका लिया था, क्योंकि जो मसालों का जो कच्चापन रहता है मोस्टली जो अदरक और लहसुन का, वो निकल जाना चाहिए। और वो निकल जाने के बाद इसमें मैंने इसमें एक बड़ा सा कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च कट करके डाल दी है। अभी हमें इसे अच्छे से फिर से एक भूनना है और जो हमारा पानी था मतलब जिसमें मैंने पेस्ट की थी अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, पुदीने की तो उसे हमें फेंकना नहीं है और उस हमें उसका ही पानी यूज़ करके कीमे में मतलब जितना पानी आपको लगता है पकने के लिए कीमा आपका, उतना हमें पानी डालना है और उसके बाद उसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालकर उसे अच्छे से मिक्स करके हमें उसे ढककर पका लेना। वैसे तो कीमा पकने में 10 से 15 मिनट का टाइम लगता है, लेकिन हमने इसे अच्छे से सौते किया था, इसलिए ये इसे ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट का टाइम लगा था पकने के लिए। हमें बीच बीच में ये चेक करना है कि कीमा नीचे ना लगे और अच्छे से पक जाए। तो यह हमारा कीमा रेडी था तो मैंने इसे सर्विंग डिश में निकाल लिया और फिर मैंने इसे गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर प्याज और नींबू रख दिया था। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय।